हैलो दोस्तों, मैं यहां पे कम सामानों से बनने वाली टेस्टीस रेशिपी सेयर करती हूँ जिसने की किचन लाइब container बहुत हीजी हो जाती है आज हम बनने वाले हैं सब्مل सीम्ट टरीक से सब्सक्राइब कोड़ा डेशिपी हेलो इब्रीमाम नमस्ते वेल्कम बैक टू माई चैनल खुस्पू बॉलॉक्स और रेस्पी और मैं हूं खुस्पूू। चलिए फिर मिलकर बनाते हैं आज की में तार्ची रेस्पी। मैंने यहां पर 200 ग्राम लिए हैं सोया चाप, 200 ग्राम में 5 यच्छे इस्टिक्स आ जाती हैं सोया चाप की। तो इसके अंदर तक जाएगा तो ज्यादा टेश्टी बनेगा। अब हम इसको पीसेज में कट कर लेंगे। एक चाप में हम तीन या चार पीस कट करेंगे। आप चाहें तो आपने हिसाब से बढ़िया चोटे कर सकते हैं। तो यह देखिए अब असी तरीके से हमें काट लेना है। बहुत ही सिंपल है। अब एक कड़ाई में हम तेल गरम कर लेंगे। तेल बहुत ही अच्छे से बढ़िया सा गरम होना चाहिए। और उसमें यह सारे हम सोया चाप डाल के फ्राई करेंगे। तो इतने सोया चाप म करना है। क्योंकि हम इंडियन्स की आदत होती है। हर चीज में उंगल करने की। तो अभी आपको इसको बिल्कुल नहीं करना है। एक मिनट के लिए हाई फिलेंपे बिल्कुल ऐसे ही छोड़ देना है। अगर आप तुरंट चलाने लग जाएंगे तो यह नीचे से चिप अगर आप तो इसको हम एसे इसे ही हाई फिलेंपे दो से तीन मिनट के लिए बढ़िया सा कलर आने तक शीक लेते हैं। यह हमने चाप को तीन मिनट के लिए हान पर सेखे तो इसको गळा निकालेचे ανति बढ़िये तो आप हम इशे कि एक स्ट्रा ओया थिखले गा सब परह 2-3 चम्मच 1 चम्माल 1 चम्ममच 1 घरंवी ऐंदरा पें जमेश को aja है आदे अभी आधे चम्माले झालों तो अभी हम इसको ढग देते हैं और छोड़ देते हैं आदे गंटे के लिए इतर हमने जिस कड़ाई में सोया चाप को फ्राइ किया था न उसी कड़ाई में से हम तेल निकाल देंगे और दो चम्मच तेल रखेंगे और उसमें हम डालेंगे यह तीन बड़े साइज के तो अब हम इसमें डालेंगे तीन बड़े साइज के कटे हुए तो अगर आप कम डालना चाहें तो अपने हिसाब से मैंनेज कर सकते हैं अब हम प्याच के साथ तमाटर को डालके भी दो मिनट के लिए बहून लेंगे गैस किफले मीडियम कर देंगे ताकि टमाटर जो है थ तो हमें इसी स्टेज तक भूनना है ताकि प्याज और टमाटर जो है वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं तो दो से तीन मिनट आप भूनेंगे नो उतने महीं टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा तो अभी हम गैस की फिलेम ओफ करते हैं और इसको थोड़ा सा थंड तेल डालेंगे यहां मैं वही कड़ाई उज कर रही हूं आप जाएं तो दूसरा परतन भी ले सकते हैं और उसमें हम डालेंगे दो तेज पत्ता एक इंच दाल शीनी का टुकड़ा इसी के साथ हम ले लेंगे दो लॉंग एक छोटी इलाइची और एक बड़ी इलाइची इन सब को डालेंगे अच्छे से थोड़ी देर के लिए 30 सेकड लिए भून लेंगे आप इसमें डालेंगे एक चमबच जीरा जैसे यह च्टक जाएगा गैस की फिलेम एकदम लो कर देंगे और एक दमच ढली जीरा और ऑब आश्मच से की लेंगे झाली उच धनी थनी अब देखेंगे कि हमारे मसाले बहुत ही अच्छे से भून गए हैं क्योंकि यह सिर्फ तेल में भून रहे हैं अभी हमने पानी नहीं डाला है और अब हम इसमें एड कर देंगे जो हमने भूने हुए प्याज लेसून और टमाटर का पेष्ट बना के रखा था इसको डाल के चलाते हुए दो मिनट के लिए बढ़िया सा भून लेंगे गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे और बाकी का जो इसमें मसाला बचाया है नो भी शारा निकाल के चम्मच से ऐसे डाल देंगे वो क्यूं वेस्ट करना है न और अब इसे लागतार चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए भून लेते हैं हाई फ्लेम पे तीन मिनट हो गया है मसाले भूनते हुए तो आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से भून गया है तो अब हम इसमें डालेंगे अपना मैरिनेट किया हुआ सोया चाप जो कि हमने आदे घंटे के लिए मैरिनेट करके रखा अभी मसालो के साथ चाप को मैंने भून लिया है और अब हम इसमे एड़ करेंगे पानी तो यहां पे मैं एक गिलास पानी डाल गी हूँ आप ग्रेवी अपने हिसाब से देख लीजिए जितना भी ज्यादा या कम रखना है या पतला गाढ़ा जैसे भी आपको रखना है उस ह अब इन सबको एक बार अच्छे से मिला देंगे और अब हम इसमें डालेंगे नमक तो नमक इस हिसाब से डालना है क्योंकि हमने मैरिनेट करते टाइम भी नमक दाला था तो यहां पर मैं एक चम्मत नमक और डाल रही हूं मिला देंगे इसे अच्छे से और गैस की फ्लेम कर देंगे और इसको ढखके अब हम 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये धीमी धीमी आज पर अच्छे से पख जाए तो ये देखिए सब्जी में से क्या बुल बुले उठ रहे हैं तो अब हम इसको एक बार चला देंगे और हमारी सब्जी बनके बिल्कुल रेडी है क् सब्जी बनके बिल्कुल तैयार है तो अब हम गैस की फ्लेम ओफ करते हैं और आप चाहे तो इसको ढखके पांच मिनट के लिए छोड़ दें जिससे और ज्यादा इसका फ्लेवर इनहेंस हो जाएगा या फिर तुरंत भी खा सकते हैं तो हम इसको सर्व कर लेते हैं एक बा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके चाप के सब्जी कैसी बनी मुझे आप लोगों के प्यारे प्यारे कमेंट्स का इंतजार रहता है तो कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आज की रेस्पी आपको कैसी लगी और अगर रेस्पी पसंद आई हो तो वीडियो को बाई बाई टेक कियर